अकाउंटिंग नो प्रॉब्लम मैं आपका स्वागत है मैं हूँ आर्टी टैली प्राइम के आज के सध्याय में हम आपको बताएंगे कोटिशन क्या होता है इसका क्या उप्योग है इसे टैली प्राइम में कैसे बनाते हैं कोटिशन और इन्वोईस इन दोनों में क्या आंतर होता है और कोटिशन से इन्वोईस कैसे बनाते हैं दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बहुत ही महत्पुन टॉपिक के बारे में बताने जा रहे हैं इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें हमने अपनी कई वीडियोज में आपको sales voucher बनाना बताया है जिसे हम sales bill या sales invoice भी कहते हैं और आज का विशय भी इसी से मिलता जुलता है इसमें हम आपको quotation के बारे में बताएंगे और साथ ही बताएंगे कि ये sales invoice से क्यों अलग है तो चलिए शुरू किरते हैं आज का अध्याय कोई भी व्यक्ति या व्यापारी अपने निजी उप्योग के लिए या व्यावसाईक उप्योग के लिए जब कोई goods या service खरीता है तो वो सबसे पहले बाजार में अलग-अलग दुकानदारों से संपर करके उनके rate और उनसे संबंधित अन्य जानकारियां लेता है और प्राय या जानकारी वो supplier से लिखित में यानि return में लेता है इस लिखित जानकारी को ही हम quotation कहते हैं खरीतदार जब अलग-अलग लोगों से quotation ले लेता है तो उनकी आपस में तुलना करता है और उनमें से ज़स supplier का quotation उसे सबसे reasonable लगता है उससे वो goods या service खरीता है quotation में कई बार ऐसा भी होता है कि हमें किसी supplier के rate किसी item में कम और किसी item में ज्यादा लगते है या अंधियं कोई conditions हमें ठीक नहीं लगती है तो हम उस supplier से उन्हें ठीक करने के लिए कहते हैं जिससे कई supplier सहमत होकर revised quotation देते हैं और इस तरह बाचित का सलसिला आगे बढ़ता है अमाली जे हम एक supplier हैं और हमारा कोई customer हमसे quotation मांगता है तो हम quotation कैसे बनाते हैं और इसे बनाते समय किन बातों का ध्यान रखते हैं चलिए देख लेते हैं यहां हमने पहले से ही एक company बनाई हुई है जिसमें GST भी enable किया हुआ है साथ ही ledgers, stock items, इत्यादी बनाए हुए हैं हम इसी company में काम करने वाले हैं अभी हम gateway of tally पर हैं quotation के लिए हमें पहले एक voucher type enable करना होगा उसके लिए पहले हम voucher पर जाएंगे अब यहां other vouchers पर जाने के लिए F10 की प्रेस करेंगे यह देखिए list of voucher types आ रही है अब जो voucher inactive हैं उन्हें देखने के लिए हम show inactive पर जाकर इंटर प्रेस करेंगे अब sales order पर जाकर इंटर प्रेस करेंगे ऐसा करते ही एक message आ रहा है you need to activate the sales order voucher type और फिर पूछा जा रहा है activate now इसका मतलब है कि sales order voucher type को activate करने की ज़रूरत है क्या इसे अभी activate कर दें? इसे activate करने के लिए हम yes कर रहे हैं देखिए ऐसा करते ही sales order के नाम से एक नया voucher open हो गया है अभी हम आगे समझने के लिए इसे बदल कर payment voucher open कर लेते हैं ध्यान दें यदि कोई दूसरा voucher open है तो sales order voucher open करने के लिए या तो यहाँ जाकर क्लिक करें और फिर sales order पर क्लिक करें या फिर इसका shortcut control के साथ F8 की को प्रेस करें यह देखिए sales order voucher creation screen आ रही है एक महतुपुन बाद ध्यान रखें अभी यहाँ पर sales order voucher open हुआ है इसका उपयोग हम दो तरह के vouchers बनाने के लिए करते हैं पहला sales order बनाने के लिए इसके बारे में हम भविश्य में बताएंगे और दूसरा quotation बनाने के लिए हम इस voucher का उपयोग quotation की तरह करना चाहते हैं तो पहले हमें right menu bar में optional पर जाकर क्लिक करना होगा या फिर इसका shortcut control के साथ L key को प्रेस करना होगा ये देखें ऐसा करते ही स्क्रीन पर status के सामने optional लिखा हुआ आ रहा है मतलब अब हम इस voucher पर अपने customer के लिए quotation बना सकते हैं यहाँ number अपने आप आ रहा है अब हम जिस तारीख में quotation बनाना चाहते हैं F2 प्रेस करके वो date type कर देंगे party account name में हमें उस party का नाम सेलग करना होगा जिसे हम quotation देना चाहते हैं चुकि इस party का laser बना हुआ नहीं है तो हम इसे create कर लेते हैं यहाँ पर party की details टाइप कर देते हैं हम इस party की contact details भी डालना चाहते हैं तो उसके लिए हमें more details पर जाना होगा जिसकी shortcut key control के साथ I key प्रेस करना होती है अब contact details पर जाकर enter प्रेस करेंगे अब यहाँ उसकी contact details टाइप कर देंगे और फिर इस screen को accept कर लेंगे और इसे भी accept कर लेंगे अब यहाँ order details की screen आ रही है यदि नहीं आ रही हो तो पहले backspace प्रेस करके voucher पर जाएं फिर after press करके provide dispatch, order and export details को yes कर दें और screen को save कर लें order details में सबसे पहले mode oblique terms of payment है इसमें हमें वह payment condition टाइप करनी होगी जो हम payment के लिए चाहते हैं जैसे cash या 15 days credit या 10% advance and balance 15 days after supply other reference में हम party ने जिस तरह से inquiry की है वो टाइप कर सकते हैं जैसे telephonic conversation या your letter number so and so इत्यादी term of delivery में हम order मिलने के कितनी दिन के अंदर supply करने वाले हैं ये type करना है जैसे कि 10 days after receiving order अब हम enterprise कर रहे हैं ये देखिए एक blank field और आ रही है यदि आप delivery से संबंधित कोई और condition देना चाहते हैं जैसे कि हम party के यहां तक माल की delivery free करने वाले हैं तो यहां type करेंगे FOR और यदि अपनी दुकान से delivery देने वाले हैं यानि हमारे यहां से party को ले जाने का खर्च स्वयम उठाना होगा तो यहां पर हम type करेंगे delivery from our shop और go down इस तरह की कुछ और conditions भी हो सकती हैं जिनने आप यहां पर type कर सकते हैं हम enterprise करते हुए आगे बढ़ रहे हैं party details के बारे में हम आपको पहले भी कई बार बता चुके हैं order number को ऐसे ही छोड़ कर आगे बढ़ रहे हैं यहां sales ledger के आगे sales account सेलेक करेंगे अब यहां customer हमसे जितने भी items की details पांग रहा है एक एक करके उन सभी की details यहां पर हमें डालनी होगी अब जैसे ही हम item का नाम सेलेक करके end अप्रेस करते हैं item allocation screen आ जाती है जिसमें cursor due on पर है इसे हमें as it is छोड़ना है क्योंकि यह option sales order के लिए है और हम बना रहे हैं quotation यहां पर quantity और rate टाइप करेंगे अब एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे और इसी तरह अन्य items की detail भी डाल देंगे यहां हम आपको एक बात बता देएं कि आप quotation में discount देना चाहते हैं तो दो तरह से दे सकते हैं पहला हर item का अलग-अलग discount और दूसरा quotation के पूरे amount पर discount इन दोनों के बारे में हम आपको अपनी वीडियो नंबर 88 में बता चुके हैं यहां हम quotation के पूरे amount पर discount देना चाहते हैं तो उसके लिए discount allowed on sales का ledger select करेंगे और यहां पर जिस प्रतिशत से हम discount देना चाहते हैं वो type करेंगे अब यदि आप कोई packing, charge, freight या insurance लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं इनको कैसे लगाते हैं यह हम video number 90 में बता चुके हैं अब आखिर में हम इस पर GST भी जोड़ देते हैं यहां narration में आप supply या quotation से संबंदित कुछ और भी type करना चाहते हैं जैसे कि इसमें आप लिख सकते हैं कि यह quotation quotation की तारीक से 35 दिन तक ही valid रहेगा अब हम इसे save कर लेते हैं एक बात हमेशा ध्यान रखें quotation कभी भी एक final invoice यानि bill नहीं होता है यह हमेशा से ही actual invoice के पहले बनाया जाता है इसे बनाने से हमारी books में stock और उसके मुले पर कोई फर्क नहीं पड़ता है और इसको बना कर देने का फाइदा यह है कि किसी भी deal के पहले ही customer को माल से संबंधित, quantity, rate और अन्य conditions के बारे में अच्छा से मालूम पड़ जाता है जिससे कि बाद में किसी भी तरह का dispute नहीं होता और यदि कोई dispute हो जाए तो यह quotation प्रमान के रूप में काम आता है अब हम इसका प्रिंट प्रिव्यू देख लेते हैं उसके लिए पहले page up की प्रेस करेंगे अब control के साथ P की को प्रेस करेंगे प्रिव्यू देखने के लिए I प्रेस करें यह देखे सबसे उपर हमें quotation लिखा हुआ दिखाई दे रहा है और उसके नीचे हमारा और customer का नाम, पता और अन्य details तो दिखाई पड़ रही है पर contact details नहीं दिखाई दे रही साथ ही हमने जो narration type की थी वो भी नहीं दिखाई पड़ रही है इसी तरह quotation में कुछ details ऐसी भी है जैसे consigny details इसे हम print में नहीं चाहते हैं और एक यह यहाँ due on dates आ रही है जो कि sales order के लिए होती है इसे भी हम print में नहीं लेना चाहते हैं इन सब के लिए हमें print screen पर जाकर configuration करना होगा अब इस list के सभी options देखने के लिए show more पर जाकर enterprise करेंगे और इस list में दिखाई पड़ रहे show delivery date, oblique batch details और show consigny details को no कर देते हैं साथ ही show narrations, show phone number और show contact details को yes कर देते हैं अब इस configuration को control और A की से accept कर लेते हैं accept करने से पहले हम आपको बता दें, यहां हम जो भी configuration एक बार कर लेते हैं वो permanent रहता है, यानि हमें बार बार configuration नहीं करना पड़ता है चलिए अब preview देख लेते हैं यह देखिए, हमारे द्वारा किये गए changes इस quotation में दिखाई दे रही हैं ध्यान रखें, quotation में contact details इसलिए दी जानी चाहिए जिससे की seller और buyer दोनों एक दूसरे से आलसानी से संपर कर सकें यहां उपर quotation का number है, date है, customer द्वारा पुछी गई सभी items की पूरी जानकारी है साथ ही हमारी सभी conditions भी दिखाई पड़ रही है अमान लिजिये हमने किसी party को quotation दिया था और वो इस quotation की condition पर माल खरिदना चाहता है तो हम इस quotation से ही सीधे उसका bill बना सकते हैं उसके लिए पहले हमें party का quotation open करना होगा, उसके लिए हम alter के साथ G की press करेंगे यहां type करेंगे optional, फिर optional voucher पर जाकर enter press करेंगे यहां F2 प्रेस करके वो तारीख टाइप करेंगे जिस तारीख का quotation है और यदि हमें तारीख याद नहीं है तो alter और F2 की press करके संभावित period टाइप करेंगे हम यहां पूरे एक वर्ष का period ले रहे हैं सिलेक किये गए period में आपने जितने भी optional voucher बनाए होंगे वे सब ही दिखाई पड़ेंगे आप जो voucher open करना चाहते हैं उस पर जाकर enter press करें हमने एक ये optional voucher बनाया है वो भी selected है हम enter press कर रहे हैं अब सबसे पहले हम F8 की press करके इसे cells voucher में convert कर लेंगे यह देखे अभी उपर status में optional लिखा है इसे हटाने के लिए control और L की इसको press करेंगे अब आप जिस तारीख में बिल बनाना चाहते हैं वो type करें हम तारीख एक अक्टूबर type कर रहे हैं ये देखे यहां customer का नाम आ रहा है हम enter press कर रहे हैं ऐसा करते ही dispatch details के साथ ही order details की screen आएगी और यदि नहीं आ रही हो तो पहले backspace press करके voucher पर जाएं फिर F12 press करके provide order details को yes कर दें और screen को save कर लें अब यहां आप जो dispatch details देना चाहें वो दे सकते हैं इसके बाद यहां order details में जाकर space bar press करके वो conditions हटानी होंगी जो हमने quotation में दी थी अब आप यदि कोई नई conditions type करना चाहें तो कर सकते हैं हम mode of payment में 15 credit days type कर रहे हैं और enter press करके आगे बढ़ रहे हैं जैसे हमने item select किया यहां item allocation screen आ रही है इसमें हमसे order number पुछा जा रहा है दरसल यह order number sales order का part है और हम quotations से invoice बना रहे हैं तो यहां हम select करेंगे not applicable और आगे बढ़ेंगे यहां पुरानी narration हटा देंगे यदि आप चाहें तो यहां कोई नई narration दे सकते हैं अब इस voucher को accept कर लेंगे चलिए अब हमने जो sales voucher बनाया है उसे देख लेते हैं उसके लिए day book पर जाकर हमने जिस date में voucher बनाया था वो date type करेंगे यह देखिए अभी हमने जिस quotation को sales voucher में convert किया था वो यहां पर दिखाई पढ़ रहा है यहां हम आपको एक महत्पून बात बता दें कि हमने ये वीडियो टैली प्राइम रिलीज 3 पर बनाई है इसके पहले वाले रिलीज में जब हम quotation से bill यानि invoice बनाते थे तो bill number ऊपर नीचे हो जाते थे टैली ने इस रिलीज में अब उस problem को solve कर दिया है आखिर में एक बार फिर बता दें quotation को sales order voucher पर optional select करके बनाया जाता है तो दोस्तों इस तरह से हमने quotation बनाना और quotation को sales voucher में convert करना सीखा इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि proforma invoice क्या है आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद